दोस्तों, आज जो मैं वीडियो आपके सामने लेके आया हूँ वो टीवी के बारे में, जो कॉम्बो बोर्ड और जो पावर सप्लाई वाले होते हैं वो सभी बोर्ड्स में कुछ रेगुलेटर्स कॉमन रहते हैं। मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये रेगुलेटर्स का काम क्या-क्या है और किस तरह से काम करते हैं ये। सबसे पहले तो हम पावर से शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने मेन सप्लाई ऑन किया, यहाँ से डीसी बने रेक्टिफायर से, ब्रिज रेक्टिफायर से, फिल्टर से फिल्टर हुए, ठीक है। इस SMPS coil के थ्रू स्विचिंग साइकिल बनने के बाद आउटपुट AC voltage generate हुआ जो कि 12 वोल्ट। जो DC बने इस रेक्टिफायर से, यहाँ पर एक 12 वोल्ट रेक्टिफायर है और एक फिल्टर है जो कि 12 वोल्ट को फिल्टर करेगा, ठीक है। सो यहाँ 12 वोल्ट जो बन गए वो फर्स्ट आपको यहाँ पर multimeter पे देखने मिलेगा। सबसे पहले आपको multimeter को DC range में रखना है और ये वोल्टेज चेक करना है 12 वोल्ट। ये किसी भी हालत में आपकी ये वोल्टेज बनने चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं, ओके। सो ये 12 वोल्ट होगा आपका किसी भी हालत में बनने वाला वोल्टेज, चाहे आपका टीवी स्टैंड बाय में हो या ना हो। ये फर्स्ट केस है जो कि आपने ये पूरा जो स्टेप है ये फर्स्ट में ही गिना जाएगा, 1 नंबर, ठीक है।
इसके बाद फिर
पावर सीक्वेंस दूसरी जो सप्लाई जनरेट होगी 12 वोल्ट को लेते हुए वो है 5 वोल्ट पहले बनेगा, ठीक है। 5 वोल्ट के लिए ये कॉइल जो है यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं मैंने 5 वोल्ट, आप थोड़ा क्लोजअप में लाके उसको फोकस कर लो, ठीक है। यहाँ पर मैंने कॉइल पे चेक किया, यहाँ 5 वोल्ट आपको मिलना चाहिए। ये वाला जो रेगुलेटर है जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर, और ये जो आप देख सकते हैं इधर 5 वोल्ट मुझे चाहिए, वो मिल गए, ठीक है, 5.14 वोल्ट। सो ये होगा आपका फर्स्ट सप्लाई। सेकंड सप्लाई होगी आपकी 3.3 जो कि इसी 5 वोल्ट से बनेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने प्रोब टच किया और 5 वोल्ट आपके इधर आ गए। यहाँ पर देख लीजिए, ये वही 5 वोल्ट है जो कि 6 पिन रेगुलेटर से बने और इसका आउटपुट जो 3.3 वोल्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं वो 3.3 आप multimeter में भी देख सकते हैं, यहाँ पर डिजिटल मीटर में, ठीक है। ये 3.3 बनने के बाद फिर दूसरी जो सप्लाई बनेगी वो है 1.2 वोल्ट जो कि कोर सप्लाई है प्रोसेसर की, जो कि इस 5 पिन के रेगुलेटर से बनेंगे। आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो चेक किया यहाँ देख सकते हैं आप 1.2 वोल्ट बन रहे हैं, जो कि ये 5 लैग रेगुलेटर से बनेंगे। ये भी आपका फर्स्ट सीक्वेंस ही रहेगा पावर सीक्वेंस के बिना, मतलब पावर दिए बिना इतनी सारी सप्लाईज पहले बनती रहेगी हमेशा के लिए। और यहाँ पर जो एक रेगुलेटर है ये 1.8 वोल्ट का है, जो कि यहाँ पर सप्लाई स्टैंड बाय में नहीं दिखेगा, लेकिन ये जबकि टीवी ऑन है तो आपको ये 1.8 वोल्ट दिखेगा। जैसे ही आप स्टैंड बाय स्विच दबाएंगे तो ये 1.8 वोल्ट से 0 वोल्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लगा हुआ, यहाँ पर एक मॉसफेट लगा हुआ है जो स्विच करेगा इस वोल्टेज को, सप्लाई को। यहाँ पर जो सोर्स पिन है इस पे 5 वोल्ट हमेशा आप देख पाओगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं multimeter पे भी ये 5 वोल्ट हमेशा दिखेंगे, लेकिन ड्रेन पे स्विचिंग सिग्नल के बाद ही वोल्टेज दिखेगा, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। ड्रेन पे 5 वोल्ट तभी आएंगे जब ये मॉसफेट ट्रिगर करेगा, 0 वोल्ट गेट पे मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वोल्टेज इधर मिल गया, ठीक है। सो ये होगा आपका पावर सीक्वेंस। इसके बाद फिर सेकेंड सप्लाई पावर ऑन जब आपने रिमोट से दबाया तो ये 5 वोल्ट आपके इधर आ गए इस रेगुलेटर पे, और ये 1.8 वोल्ट इस रेगुलेटर से आउट होकर प्रोसेसर में जाएंगे। और फिर दूसरी सप्लाई जो बनेगी आउट वो है VCC supply, जो कि आपके यहाँ 12 वोल्ट जो है ये पिन पे आप multimeter में देख सकते हैं। ये 12 वोल्ट वही 12 वोल्ट होंगे जो पावर सप्लाई से बने हैं, लेकिन स्विच करके टिकॉन की तरफ जा रहे हैं। यहाँ स्विचिंग साइकिल के लिए दिया गया 3 लैग मॉसफेट यहाँ पर है, ठीक है। ये सारे वोल्टेजेस मैं आपको डायग्राम के थ्रू बता रहा हूँ अभी। दोस्तों देखा आपने कि मैंने आपको प्रैक्टिकली बताया कि कौन से कंपोनेंट कहाँ पर लगे हुए हैं। अब सभी कंपोनेंट के बारे में मैं पूरी जानकारी आपको दे रहा हूँ। यहाँ पर मैंने पेपर पे ड्रॉ कर रखी कुछ आईसीज, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर 6 पिन रेगुलेटर है। ये वाला जो 6 पिन रेगुलेटर है, ये रेगुलेटर का काम है आउटपुट 6 नंबर की पिन से निकालना, बक कॉइल के मदद से यहाँ पर 5 वोल्ट जनरेट करना। ये 5 वोल्ट तभी आएंगे जब इनपुट पे 12 वोल्ट इसको मिलेगा, इस आईसी को 5 नंबर पिन पे, ठीक है। इसकी 5 नंबर की पिन पे 12 वोल्ट जब मिलेंगे, ये 12 वोल्ट वही 12 वोल्ट है जो कि आपके एडेप्टर से या पावर सप्लाई के 12 वोल्ट से यहाँ पर 12 वोल्ट बने, जो ये 5 नंबर की पिन पे इनपुट होकर यहाँ पर 2 नंबर से ग्राउंड, और 6 नंबर से आउट होगा जो कि 5 वोल्ट जनरेट होंगे। ये सप्लाई कोई भी तरह के पावर सीक्वेंस पे निर्भर नहीं है, मतलब आपने रिमोट से पावर दबाया या ना दबाया हो, लेकिन ये सप्लाई हमेशा बनती रहेगी, ठीक है। ये 5 वोल्ट हमेशा प्रेजेंट रहेगा, चाहे आपने टीवी किसी भी कंडीशन में रखा हो। अब देख लेते हैं कि दूसरी बाकी सप्लाई कैसे बन रही है। अब यहाँ पर आ जाते हैं, ये 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर है जिसको ये जो 5 वोल्ट है आप ये देख पा रहे हैं, ये 5 वोल्ट इसकी जो थर्ड पिन है, जो कि इस टाइप के रेगुलेटर्स में मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसकी जो फर्स्ट पिन होगी वो ग्राउंड होगी, ठीक है। सेकंड पिन जो होगी वो आउट पिन होगी। आउट मतलब जो भी वोल्टेज होगा वो उतना वोल्टेज आउट करेगी, रेगुलेटेड वोल्टेज। और थर्ड पिन होगी वो इनपुट पिन होगी, ठीक है। सो ये रेगुलेटर जो है इसी तरीके से बना हुआ है। सो आपकी जो फर्स्ट पिन है यहाँ पर ग्राउंड है जैसे मैंने आपको बताया। सेकंड पिन आउटपुट है जो कि 3.3 वोल्ट हमेशा इस प्रोसेसर को देती रहेगी, चाहे आपने टीवी को रिमोट से बंद किया हो या ना किया हो। और ये 3.3 वोल्ट सेंसर सर्किट को भी हमेशा मिलते रहेंगे। सेंसर सर्किट किस तरह से बनी होती है मैं आपको ड्रॉ करके बता देता हूँ पहले। अब जैसे कि ये 3 पिन है, इसमें से लास्ट पिन जो है वो ग्राउंड होगी, ठीक है। इस पे 3.3 वोल्ट मिलेगा, ठीक है। और ये आउट पिन होगी जो कि IR out. जब भी आप रिमोट से कोई सिग्नल देते हो तो ये इंफ्रारेड लाइट, IR light इसके ऊपर आती है और ये IR out करता है एज पर that frequency. आपने जो बटन प्रेस किया हो रिमोट से, ये IR signal remote पे, यहाँ रिमोट से जो IR दबाया आपने, पावर दबाया, तो पावर का जो सीक्वेंस है यहाँ IR pin पे आएगी, यहाँ पर प्रोसेसर पर, ठीक है। प्रोसेसर की IR pin पे <clears throat> signal मिलेगा एक तरह का, जैसे कि पावर दबाया आपने तो पावर का एक सिग्नल मिलेगा जिससे पावर ऑन वोल्टेज जनरेट होगा। उसके बाद बाकी की जो सप्लाईस है, जैसे कि 1.2 वोल्ट मैंने आपको नहीं बताया, ये सप्लाई भी 1.2 वोल्ट कोर वोल्टेज हमेशा रहेगी, चाहे आपका टीवी स्टार्ट चालू किया हो आपने रिमोट से या ना किया हो, लेकिन आपके ये 5 वोल्ट यहाँ इनपुट रहेंगे तो ये 1.2 वोल्ट भी हमेशा प्रोसेसर को मिलता रहेगा ये सप्लाई, ठीक है। जैसे ही IR button दबाने के बाद ये जो 5 वोल्ट है, ये जो 6 नंबर की पिन से जो आउट हो रहा है, ये यहाँ पर बना हुआ एक मॉसफेट है, ठीक है। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये एक मॉसफेट है जो कुछ इस तरह से डायोड का बना हुआ होता है, ठीक है। और इसकी जो सोर्स पिन पे 5 वोल्ट हमेशा रहेंगे, लेकिन आउटपुट 5 वोल्ट तभी आएंगे इस मॉसफेट से जब गेट सिग्नल मिलेगा इसको 0 वोल्ट, ठीक है। गेट सिग्नल 0 वोल्ट मिलने से ये वोल्टेज यहाँ से यहाँ पहुँच जाएंगे, मतलब ये सोर्स पिन है, ये ड्रेन पिन है। सोर्स से ड्रेन की तरफ गेट सिग्नल जब 0 होगा, ये वोल्टेज शॉर्ट होने की वजह से डायोड आप ये क्रॉस कर जाएंगे ये लाइन को, और ये वोल्टेज आप यहाँ देख पाएंगे। जैसे ही गेट सिग्नल मिलेगा इस मॉसफेट को, ये शॉर्ट हो जाएगा और ये 5 वोल्ट जो है ये सीधे इस रेगुलेटर में आ जाएंगे और 2.5 वोल्ट रैम सप्लाई बनाएंगे, ठीक है। अब जैसे ही ये 2.5 मिलता है, आपका टिकॉन ऑन जनरेट हो जाएगा इस प्रोसेसर से, ठीक है। यहाँ भी एक मॉसफेट लगा हुआ है कि 12 वोल्ट की जो सप्लाई है, जो कि पावर सप्लाई से आने वाली सप्लाई, ये पावर सप्लाई की ही 12 वोल्ट है, PS 12 volt. सो ये 12 वोल्ट यहाँ पर भी एक डायोड है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया 5 वोल्ट पे स्विचिंग पे था, वैसा ही सेम डायोड यहाँ पर, ये वाला जो डायोड है यहाँ पर भी इसी तरह से ये सप्लाई रुकी रहेगी और ड्रेन पर सप्लाई नहीं पहुंचेगी जब तक कि टिकॉन ऑन जनरेट होगा। और यहाँ पर 0 वोल्ट होने की वजह से ये डायोड अब शॉर्ट हो जाएगा और ये जो सप्लाई है यहाँ से ट्रेवल करती हुई फ्यूज़ की तरफ आ जाएगी और टिकॉन फ्यूज़ पे आपको 12 वोल्ट मिलने के बाद DC to DC IC बाकी के पैनल वोल्टेज जनरेट करेगी, जो VGH, VGL, AVDD, VDD, VCOM, ये सारी वोल्टेज जनरेट होंगे, जो कि 27 वोल्ट, -5 वोल्ट और AVDD voltage जो कि 16 वोल्ट, यहाँ पर VDD supply 3.3 volt और VCOM supply जो है 6 वोल्ट, ये सारे वोल्टेज जनरेट होंगे। इसके अंदर जो टिकॉन में बना हुआ DC to DC IC होगा उससे और पैनल सप्लाई बनेगी, ठीक है। सो ये होगा पूरा पावर सीक्वेंस। आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा ज़रूर बताइए और कमेंट में लिख के भेजिए। अगर जो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए इस चैनल को, ठीक है। इसी वीडियो के बॉक्स के नीचे आप लाइक का बटन देखोगे, उसे प्रेस कर दीजिए, ठीक है, लाइक हो जाएगा। आप अगर जो मेरी चैनल आपको अच्छी लगती है तो आपके दोस्तों को ये चैनल शेयर कीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल को। सब्सक्राइब करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये चैनल जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करता हूँ और आपको एक नोटिफिकेशन का यहाँ पर बेल बटन दबाना होता है, जिससे कि आपको रेगुलर इंटरवल पे जब भी मेरे न्यू अपलोड्स होते हैं, जैसे कि ये वीडियो है, आपको मोबाइल स्क्रीन पे आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि new video from Magic Care Electronics आप देख पाओगे सबसे पहले। सो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सबसे इम्पोर्टेंट ये है। और बेल का जो आइकॉन है उसको दबाना है रेगुलर इंटरवल पे आपको नोटिफिकेशन मिलने के लिए। शुक्रिया दोस्तों ये पूरा वीडियो वॉच करने के लिए। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखिए और आगे आने वाले टाइम में और भी अच्छे वीडियो लेके मैं आता रहूँगा। Thanks a lot, bye.